हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग SURFACE AREA VOLUME chapter कर रहे हैं, थ्री डी फिगर्स को डिस्कस कर रहे हैं, राइट। आज का हमारा फिगर है Sphere, राइट, जो बोर्ड पे बना हुआ है। ओके फाइन, इसका कोई एग्जाम्पल? ओके, आप सोच पा रहे हैं? आ, मैं बताना चाहूँगा ये सर्कल नहीं है, ये Sphere है यहाँ पर, ठीक है, राइट। सर्कल तो हमारा टू डी फिगर होता है, ठीक है, राइट, ये सर्कल है, फाइन। और सर्कल का हमने सेंटर यहाँ पे बना दिया और इस सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस। ये सर्कल नहीं है, ये यहाँ पर Sphere है, ठीक है, राइट। और इसने मैंने इसमें लाइंस ड्रॉ कर दी है जो इसको थ्री डी लुक दे रहा है। बात में आ रही है? ये टू डायमेंशनल फिगर है, ये three dimensional figure. Two dimensional figure कौन से होते हैं जिसको आप कंप्लीटली पेपर पे ड्रॉ कर सकते हो, थ्री डी को नहीं कर सकते, बस आप ऐसे समझा सकते हो। ओके, तो मैंने इस तरह से ऐसा बना दिया, इसमें कर्व्स डाल दिए ताकि आपको लगे कि ये सर्कल नहीं है। बात में आ रही है? तो Sphere का यहाँ पर एग्जाम्पल क्या होगा? Sphere का यहाँ पर एग्जाम्पल होगा फुटबॉल, एनी बॉल, ठीक है, right, fine, football, tennis ball, ये एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है Sphere का। ओके, तो आप फुटबॉल को सर्कल तो नहीं बोल सकते, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Sphere बोलेंगे। यहाँ पर हम सर्कल के अंदर सेंटर डिनोट कर सकते हैं, ये रहा सेंटर जिसको हमने पेज पे बना दिया है। बात में आ गई। पर जो Sphere है, समझ गए आप, Sphere तो थ्री डी फिगर है फुटबॉल, तो फुटबॉल का जो सेंटर है वो कहाँ पर होगा, स्पेस में होगा। समझ गए? जैसे मैंने फुटबॉल ले लिया, ठीक है, तो उसका सेंटर क्या हो गया, एक ऐसा पॉइंट जहाँ से उसकी हर एक पॉइंट ऐसा जिसकी डिस्टेंस उसके हर एक सरफेस से क्या हो, ठीक है, राइट, सेम डिस्टेंस पे हो। ओके, जैसे ये रूम है, ये Sphere है, सपोज इमेजिन कर रहे हैं ना, ये Sphere है और ये इसका सेंटर आ गया बीच में, तो उसके हर जगह से डिस्टेंस क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। ओके, समझ पा रहे हैं? तो अगर हम Sphere की बात कर रहे हैं तो इसका सेंटर कहाँ पर होगा, स्पेस में होगा, ठीक है, बिल्कुल मतलब बीच में होगा। जैसे मैं बोलूँ कि एक रूम है, इसका सेंटर कहाँ होगा, तो आपको एक ऐसा पॉइंट लेना है जहाँ से इसकी डिस्टेंस क्या आएगी, हर जगह से सेम आएगी, है ना। आप रूम को पूरा फुटबॉल की तरह मान लो, ठीक है, राइट, फाइन, एक Sphere की तरह मान लो, उसके अंदर आप एक सेंटर ढूंढ रहे हैं, तो सेंटर कहीं चिपका हुआ नहीं होगा, बीच में होगा। इतनी बात में आ गई। और उसका हर जगह से डिस्टेंस क्या होगा, सेम, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, रेडियस ऑफ अ Sphere. ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रेडियस ऑफ अ Sphere।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मेजरिंग यूनिट रेडियस ही है, जिसको सपोज मैंने कैपिटल आर से डिनोट कर लिया। बस में आ गई। चलिए अब आप देखो जो Sphere है इसमें हम लोग क्या निकाल सकते हैं, Surface area. फुटबॉल, यहां पर कर्व्ड Surface Area, बेस ऐसा कुछ भी नहीं है, पूरा Surface Area ही है, पूरा ही कर्व्ड है हर जगह से, ठीक है। फुटबॉल को इमेजिन करो तो एरिया जिस पे आप पेंट कर सकते हो, तो इसका पूरा पोर्शन गोल गोल जो बाहर का है उस पर आप पेंट कर सकते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Surface Area, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा Surface Area of Sphere क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है, राइट। ये हो गया Surface Area of Sphere. Volume, ठीक है, अब volume का मतलब क्या है, यहां पर मैं क्या ले रहा हूं, राइट, सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं सॉलिड Sphere की, ठीक है, बात में आ गई। सॉलिड बोलते ही फुटबॉल वाला एग्जाम्पल नहीं है, आप ये मान लीजिए ये पूरा एक कॉन्क्रीट, कॉन्क्रीट का एक बॉल है, राइट, मतलब मैंने सीमेंट, ठीक है, राइट, सैंड एक इक्वल प्रोपोर्शन बनाकर मैंने इसको एक कॉन्क्रीट का बॉल बना लिया, या फिर मैंने एक पत्थर का बॉल बना लिया, स्टोन का एक बॉल बना लिया जिसके अंदर कुछ भी खाली नहीं है, पूरा भरा हुआ है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सॉलिड Sphere बोलेंगे। तो हम बात किसकी कर रहे हैं, सॉलिड Sphere की बात कर रहे हैं, ठीक है, फाइन। तो अब आप देखिएगा इसका volume, अगर हम सॉलिड Sphere की बात कर रहे हैं, ओके, तो volume ऑफ Sphere क्या हो जाएगा, four by three pi R cube. तो अगर हम सॉलिड Sphere की बात कर रहे हैं तो यहां पर volume किसको बता रहा है, इसके वेट को बता रहा है, राइट। Mathematics में हम लोग मास और वेट ऑल्टरनेटिवली यूज कर सकते हैं, ठीक है, राइट। तो हम यहाँ पर क्या बता रहे हैं, इसका मास बता रहे हैं कि volume ऑफ Sphere का जो यहाँ पे Sphere है इसका मास कैसे निकालेंगे, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे four by three pi R cube. तो यहाँ पर इसके दो फॉर्मूले हैं, ठीक है, एक तो Surface Area और एक volume. ये सब पढ़ चुके हो आप जूनियर क्लास में, ठीक है, राइट। बस मैं एक बार आपको रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है। चलिए अब आप देखो मैंने क्या किया, मैंने एक Sphere लिया और उसके अंदर एक दूसरा Sphere डाल दिया, राइट, बस में आ गए। एक Sphere लिया और उसके अंदर एक दूसरा Sphere डाल दिया, तो एक Sphere लिया उसके अंदर दूसरा Sphere डाला, ठीक है, राइट। तो नेचुरली जो अंदर वाला Sphere होगा वो क्या होगा, छोटा होगा। सर्कल की बात नहीं कर रहा, ठीक है, राइट। कुछ इस तरीके से ये एक Sphere लिया और इसके अंदर हमने एक दूसरा Sphere डाल दिया, ओके, समझ रहे हैं? फाइन। तो आप इस तरह से मान सकते हो एग्जाम्पल, जैसे आपने फुटबॉल देखा है, फुटबॉल के अंदर ब्लैडर होता है, ठीक है। अगर आप फुटबॉल देखेंगे ऊपर से तो ठीक है वो लेदर से या जो भी मटेरियल से कवर होता है, ठीक है, राइट, पर अंदर क्या होता है, उसका एक ब्लैडर होता है जिसके अंदर हम लोग हवा भरते हैं। मेरी बात में आ गई, ठीक है, राइट। तो जो अंदर है वो भी फुटबॉल के शेप का ही है, तो ये अंदर वाला Sphere हो गया, ये बाहर वाला Sphere हो गया, राइट। तो इस तरह से अगर एक के अंदर एक Sphere दे रखा है, ओके, तो नेचुरली क्या होगा, दोनों के बीच में कुछ डिफरेंस है। आप इस तरह से मानो कि अंदर आपने ब्लैडर में पूरी हवा नहीं भरी है, थोड़ा स्पेस है, तो इनके बीच में कुछ तो स्पेस होगा, राइट, फाइन। तो हम मान रहे हैं दोनों चिपके हुए नहीं है, दोनों में कुछ स्पेस है, राइट। जैसा आपने देखे होंगे, आ, एक बैलून के अंदर दूसरा बैलून डला हुआ रहता है, कई बार आपने देखा होगा, ठीक है, राइट। हमारे यहाँ दशहरा मेला लगता है तब इस तरह के बैलून्स देखते हैं। तो एक बड़ा बैलून है, आप मान लें स्पेरिकल है वो, उसके अंदर एक छोटा बैलून भी है और वो मूव नहीं कर रहा है, छोटा वाला उसके अंदर फिक्स्ड है, सपोज अपन इस तरह से देख रहे हैं। तो आप देखना दोनों के बीच में स्पेस होता है, राइट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेरिकल शेल बोलते हैं, राइट, इस वाले स्पेस को, ठीक है। अब ये दोनों जो Sphere हैं, इसलिए मैंने बोला फिक्स है, दोनों का सेंटर सेम है, राइट। अंदर वाले का रेडियस है स्मॉल are और बाहर वाले का रेडियस है कैपिटल आर, ये सेंटर हो, ठीक है, फाइन। तो जो अंदर जो Sphere है उसका सेंटर भी यही है, बाहर जो Sphere है उसका सेंटर भी यही है, ओके। तो एक के अंदर एक Sphere डाल दिया, ओके। तो इस केस को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेरिकल शेल, राइट। अब हमें ये निकालना है यहां पर, ठीक है, राइट, ये जो यहां पर है, ये जो थिकनेस है एक तरह से, ठीक है, राइट, इसका यहां पर क्या एरिया है, मतलब, ठीक है, राइट, एक तरह से हम माने ये VOLUME के फॉर्म में आएगा कि इस एरिया को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ये वाला, ठीक है, राइट, फाइन। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, VOLUME वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, राइट, इस वाले एरिया को रिप्रेजेंट करने के लिए, फाइन, because ये क्या है यहाँ पर VOLUME को रिप्रेजेंट कर रहा है, फाइन। तो हम यहाँ पर लिख दें VOLUME of spherical shell equals to बाहर वाला जो Sphere है उसका VOLUME four by three pi r cube minus अंदर वाला four by three pi r cube. भी बाहर वाला जो Sphere है VOLUME का फॉर्मूला तो ये लगेगा four by three pi r cube, because हम लोग यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं, VOLUME के कंसर्न में निकाल रहे हैं कि ये जो पोर्शन है शेडेड पोर्शन, ये VOLUME को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो बाहर वाले Sphere का VOLUME, उसमें से अंदर वाले का VOLUME माइनस कर दो, तो यही तो बचेगा थिकनेस, ठीक है। तो बाहर वाले का माइनस अंदर वाले का, तो four by three pi common ले लो, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, R cube minus R cube. इस तरह से हम लोग ये वाला एरिया निकाल सकते हैं। इतनी बात में आ गई। इन दोनों चीज़ों को नोट करो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए भाई, ये आपने कर लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूँ। ओके, तो ये था हमारा Sphere के बारे में। अब हम बात करते हैं Hemisphere. Hemisphere क्या होता है, देखो सपोज ये Sphere है, ठीक है, फाइन, और हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं सॉलिड Hemisphere की, राइट। अब ये इसका बीच में सेंटर है। हमने क्या किया, इस Hemisphere को इसके सेंटर से कट कर दिया, सेंटर से इस तरह से कट किया कि टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया। बात में आ गई, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये दो पार्ट्स में, ओके फाइन, बिल्कुल हमने इक्वली डिवाइड किया, आपको नहीं दिख रहा होगा इक्वली ये, ठीक है, राइट, हमने बिल्कुल इक्वली डिवाइड कर दिया इसको, राइट, फाइन। तो हमने बिल्कुल सेंटर से इसको डिवाइड कर दिया, तो ऊपर वाला पोर्शन और नीचे वाला पोर्शन दोनों हर तरह से इक्वल है, चाहे VOLUME ले लो चाहे SURFACE AREA ले लो। तो जब आप क्या करते हो, Sphere को एग्जैक्टली टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हो, तो ये जो आपके पास पार्ट्स आए हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Hemisphere। This is called as Hemisphere, ठीक है। तो ये एक Hemisphere है, एक दूसरा है। ये हम लोग कौन सा Hemisphere ले रहे हैं, सॉलिड, ठीक है, कंक्रीट का, स्टोन का, जिसको हमने बीच में से डिवाइड किया, तो ये पूरा अंदर डालने के लिए कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। हम सॉलिड Hemisphere की बात कर रहे हैं, ठीक है, राइट। चलिए, तो इस सॉलिड Hemisphere को हम डिस्कस करते हैं, राइट। तो हम बोल सकते हैं कि इसका एक सर्कुलर एंड है, ये वाला। अगर हम बात करते हैं एरिया, एरिया मतलब SURFACE AREA, मतलब इसको कहाँ कहाँ पेंट कर सकते हैं। एक तो इधर पेंट कर सकते हैं, एक इसके कर्व्ड SURFACE AREA में पेंट कर सकते हैं। तो अगर हम इसके फॉर्मूले की बात करते हैं, तो एरिया ऑफ सर्कुलर एंड, जो इसका ये एंड है ये सर्कल है, सपोज इसका रेडियस है स्मॉल आर, तो इसका यहाँ पर एरिया क्या हो जाएगा, इसका एरिया यहाँ पर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ये वाला, ठीक है, ये सेंटर है और ये इसका रेडियस है। अच्छा, अब हम बात करते हैं इसका curved surface area, curved surface area, ठीक है, राइट। तो मैंने बोला ये Sphere का एग्जैक्टली हाफ है, एग्जैक्टली हाफ, हर तरह से एग्जैक्टली हाफ है, ठीक है, राइट, चाहे surface area हो चाहे volume हो। तो Sphere का जो एरिया था, surface area, वो क्या था, फोर पाई आर स्क्वायर, तो इसका हाफ हो जाएगा, तो हाफ हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर, मतलब कर्व्ड surface area, ये वाला पोर्शन पूरा, ठीक है। तो ये एरिया ऑफ सर्कुलर एंड हो गया पाई आर स्क्वायर और कर्व्ड surface area हो गया टू पाई आर स्क्वायर. तो टोटल surface area पूरा मिलाकर जहां जहां पेंट कर सकते हो, एक तो इधर और एक कर्व्ड, ओके। तो हम बोल सकते हैं यहां पर टोटल surface area, तो इन दोनों को प्लस कर देंगे, right, pi r square plus two pi r square, that is three pi r square. ये हो गया total surface area of hemisphere, ठीक है। सॉलिड Hemisphere की बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं volume की, volume ऑफ Hemisphere. तो मैंने बताया था चाहे surface area हो या volume, दोनों ही केस में Hemisphere मतलब Sphere का एग्जैक्टली हाफ। तो Sphere का volume क्या था, four by three pi r square, pi r cube sorry, तो इसका volume क्या हो जाएगा, two by three pi r cube, ठीक है। ये four by three pi r cube था Sphere का, तो इसका volume हो जाएगा two by three pi r cube, ठीक है। This is about solid Hemisphere, right. अब हम लोग होलो की बात करते हैं, ओके राइट। उसके लिए आप पॉज करके लिखो, फिर अपन आगे चलेंगे। चलिए, आपने लिख लिया होगा। चलिए अब हम देख, देखते हैं यहाँ पर होलो Hemisphere एक तरीके से कुछ ऐसे बना हुआ है। ये Hemisphere है ये, ठीक है, राइट, कुछ ऐसे बना हुआ है और ये अंदर वाला पोर्शन है, ठीक है। इसको मैं डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर देता हूं।
समझ गए क्या आप? ये दोनों का सेंटर सेम, समझ गए आप? जो हमने अभी स्फेरिकल शेल पढ़ा था, ठीक है, राइट, जिसके अंदर एक Sphere के अंदर दूसरा Sphere था, उसको अगर हम सेंटर से डिवाइड कर देंगे तो एग्जैक्टली टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, तो वो इस तरीके से आ जाएगा। इसी को हम लोग यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, ठीक है, राइट, होलो Hemisphere बोल रहा हूं मैं, जिसके अंदर कुछ खाली है, ठीक है, राइट। चलिए अब हम लोग ये देखते हैं कि इसके मेजरमेंट कैसे करेंगे। तो देखिएगा, इसको थोड़ा सा और सही कर देते हैं, फिलहाल ड्राइंग पे नहीं, MATHEMATICS पे ध्यान दीजिएगा। अब आप देखो, अंदर वाले का रेडियस are है और बाहर वाले का रेडियस कैपिटल आर है। ये सेंटर है जो कि स्पेस में है, इसकी डिस्टेंस हर जगह से क्या है, इक्वल है। तो जैसा मैंने बताया था स्फेरिकल शेल, एक के अंदर एक Sphere, तो बाहर वाले का रेडियस ज़्यादा होगा, अंदर वाले का कम होगा। तो बाहर वाला रेडियस कैपिटल आर, अंदर वाला स्मॉल are, ठीक है। यहाँ पर जो कैपिटल आर है, ठीक है, राइट, वो स्मॉल are से बड़ा है, ठीक है। अब आप देखो, राइट, एक तरीके से ये Hemisphere हो गया, ये होलो हो गया। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, सपोज आप ये माने कि जो आप कोकोनट लेके आते हैं, ठीक है, राइट, फाइन, अगर आप उसको बिल्कुल आप मान लें कि गोल है, वो बॉल की शेप में है, ठीक है, राइट, ऐसा होता नहीं, पर अपन मान लें कि बिल्कुल इस तरह से है, थोड़ा बहुत शेप इसका बिगड़ा हुआ रहता है, पर हम मान रहे हैं कि वो स्फेरिकल शेप है, और उसको एग्जैक्टली मैंने बीच में से कट कर दिया तो कुछ इसी तरह से आ जाएगा। जो उसका जो हाफ हमारे पास आया कोकोनट का, वो इसी तरह से आ जाएगा। कोकोनट तो पूरा था, बीच में से हमने बिल्कुल एग्जैक्टली हाफ कर दिया, तो हाफ कुछ इसी तरह से होगा, जिसमें ये बाहर वाला तो ब्राउन वाला कवर हो गया, और जो अंदर वाला ये पोर्शन दिख रहा है आपको, ये उसका वाइट वाला पार्ट हो गया, और इसके अंदर क्या रखा, क्या भरा रहता है, पानी भरा हुआ रहता है। देखते हैं ना कोकोनट, ठीक है, राइट, जो हम पूजा में भी चढ़ाते हैं ना, पानी वाले कोकोनट की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, राइट, जो छोटा है, ठीक है, राइट, हमने ऊपर का सारा उसका हटा दिया कवरिंग, और उसके बाद जो गोल बचता है उसमें दो कवर होते हैं, एक ब्राउन वाला और अंदर जो खाने वाला पार्ट होता है, ठीक है, राइट, वो वाइट होता है। तो अगर मैं उस कोकोनट को बीच में से कट कर दूं और हाफ कर दूं एग्जैक्टली, तो मुझे ये वाला शेप मिलता है। ओके, तो ये आपका कुछ होलो Hemisphere बोल रहा हूं मैं इसको, जो हमने स्फेरिकल शेल को बीच में से डिवाइड करके बनाया। अब आप देखो इसमें कुछ डायमेंशंस इस तरह से हैं, दो तरह के Hemisphere बन रहे हैं, एक तो बाहर की तरफ Hemisphere बन रहा है और एक अंदर की तरफ Hemisphere बन रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं निकालना चाहूंगा ये वाला एरिया, ठीक है, राइट, इसको बेस बोल देते हैं, ठीक है, राइट, या बोलें एरिया ऑफ सर्कुलर एंड। तो एरिया कौन सा है, सिर्फ इतना ही है, बिकॉज ये वाला पोर्शन तो खाली है, तो यही एरिया है यहां से लेके यहां तक, ये जो रिंग बना रहा है, ठीक है, राइट। तो इसका एरिया कैसे निकलेंगे, बाहर वाले सर्कल का एरिया माइनस अंदर वाले सर्कल का एरिया, समझ गए ना, जैसे सर्कुलर शेप है, राइट, या अंदर वाला सर्कल है। तो अगर मैं बाहर वाले सर्कल का एरिया निकालता हूं तो ये पूरा एरिया आ जाएगा, पर इतना पोर्शन तो खाली है, एरिया मतलब जिसको आप पेंट कर सकते हो, तो ये इतना पोर्शन तो खाली है, तो इसको माइनस करना है, तो दैट मीन्स क्या हो गया, area of outer circle minus area of inner circle, तो ये वाला पोर्शन आ जाएगा, एरिया ऑफ रिंग जो हम बोलते हैं, तो ये इसका एरिया हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कर्व्ड SURFACE AREA। एरिया मतलब जहां जहां आप पेंट कर सकते हो। तो आप देखो इसमें कर्व्ड SURFACE AREA दो हैं, एक इनर अंदर भी पेंट कर सकते हैं और एक आउटर बाहर भी पेंट कर सकते हैं। तो मैं यहां पे लिख देता हूं इनर कर्व्ड SURFACE AREA। जब हम अंदर की बात करेंगे तो हमेशा स्मॉल आर लेंगे, तो अंदर वाला Hemisphere है तो उसका एरिया क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर, छोटा वाला आर लेंगे। और जब बाहर का एरिया पेंट करना है, ठीक है, right, outer curved SURFACE AREA, तो टू पाई कैपिटल आर का स्क्वायर बाहर वाला, ठीक है, फाइन। तो कर्व्ड SURFACE AREA मतलब ये जो गोल गोल घूम रहा है पोर्शन ये वाला, तो एक तो बाहर वाला हो गया और एक अंदर वाला हो गया, ठीक है। अब निकालते हैं हम लोग total SURFACE AREA। Total SURFACE AREA पूरा जहां जहां पेंट कर सकते हैं, कहां कहां पेंट कर सकते हैं, इस रिंग पे पेंट कर सकते हैं, अंदर पेंट कर सकते हैं और बाहर पेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं टोटल SURFACE AREA तो ये तीनों क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, ठीक है, right. Area of circular ends plus inner curved SURFACE AREA plus outer curved SURFACE AREA, ठीक है। तो यहां पर Area of circular end क्या हो गया? Pi r square minus pi r square. Inner curved surface area two pi r square, outer two pi capital R square. इस रिलेशन को याद नहीं रखें, बस आप तो स्टेटमेंट याद रखना, ठीक है, राइट। इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। इसको प्लस कर लें टू पाई और ये वाला, तो three pi capital R square, ये तो माइनस हो जाएगा, तो प्लस पाई आर स्क्वायर, इसमें से थ्री पाई कॉमन ले लेंगे तो r square plus r square. तो यहाँ पर ये क्या हो गया, टोटल SURFACE AREA हो गया। पॉज करके लिख लें, फिर आगे चलेंगे। चलिए अब हम लोग निकालते हैं यहाँ पर इसका VOLUME। निकालें भाई VOLUME। अब यहाँ पर VOLUME दो तरह के निकलेंगे। एक मैं निकालना चाहता हूं, इसमें जो VOLUME है वो निकालना चाहता हूं कैपेसिटी, राइट। कैपेसिटी मतलब इसके अंदर आप कोई सी भी चीज कितनी भर सकते हो। सपोज ये हाफ कोकोनट है बिल्कुल एग्जैक्टली, तो इसके अंदर कितना कोकोनट पानी भरा हुआ हो सकता है इसके अंदर, राइट। या जनरली हम लोग कोकोनट को हाफ करके उसके अंदर कई बार घी भरते हैं पूजा वूजा के लिए, तो इसके अंदर आप कितना घी भर सकते हैं, ठीक है, राइट, फाइन। या कोई भी चीज़ कितना भर सकते हो इसके अंदर, वो निकालने के लिए हम VOLUME का फॉर्मूला निकालेंगे। तो उसमें तो क्या होगा, सिर्फ अंदर वाला ही Hemisphere यूज होगा, राइट। तो Hemisphere का अंदर वाले का फॉर्मूला लगा लें आप, two by three pi r cube, क्योंकि जो भी भरोगे वो अंदर वाले Hemisphere में आएगा, बाहर वाले का कोई रोल ही नहीं है, सब इसी में भरेगा, ठीक है। इसलिए कैपेसिटी निकालना है आपको तो ये फॉर्मूला। पर अगर इसका वेट निकालना है, मास निकालना है आपको, ठीक है, VOLUME अगर आपको निकालना है मास, तो फिर क्या होगा, two by three pi r cube minus two by three pi r cube. तो आप देखो फिर क्या आएगा, बाहर वाला जो Hemisphere है उसका VOLUME माइनस अंदर वाला, क्योंकि अंदर वाला पोर्शन तो क्या है, खाली है, इसका तो कोई वेट ही नहीं है, वेट सारा इसी पोर्शन में है, राइट, फाइन, क्योंकि अंदर खाली है। तो बाहर वाले जब Hemisphere का VOLUME निकालेंगे तो पूरा आ जाएगा, उसमें से अंदर वाला क्या कर देंगे हम लोग, माइनस कर देंगे, तो ये इसका वेट आ जाएगा, ठीक है। तो two by three pi common ले लेते हैं, तो क्या आ जाएगा, r cube minus r cube, ठीक है। पॉज करके लिखें, फिर अपन आगे बात करते हैं।
चलिए, इस तरह से हमने आज Sphere और Hemisphere फॉर्मूला कंप्लीट किया, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास से जो भी हमने पढ़े हैं ना फॉर्मूले, इनके ऊपर क्वेश्चंस करना शुरू करेंगे, ठीक है, फाइन। तो इनको अच्छे से रिवाइज कर लें। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं क्वेश्चंस के साथ। तब तक प्रैक्टिस करते हैं, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।